एक ऐसी जगह जहाँ पर गर्मी का मौसम जब आता है तब धीरे धीरे बर्फ पिघलने लगती है। उसी के साथ सैकड़ों मानव कंकाल हड्डियाँ ऊपर आती है। इस जगह पर चारों ओर इंसान की खोपड़ियाँ और हड्डियाँ देखने मिलेगी। मन में हजारों सवाल उठे होंगे, इतने सारे लोगों की हड्डियाँ इस roopkund lake में कैसे आई। तो बने रहे हमारे साथ वीडियो के अंत तक ये सब जानने के लिए। roopkund lake को mystery lake, skeleton lake भी कहा जाता है। भारत के उत्तराखंड राज्य के चमोली जिले में हिमालय के सबसे ऊंचे स्थान पर रूपकुंड skeleton lake स्थित है। इसकी ऊंचाई करीब 5020 मीटर तक है। इस झील की गहराई तकरीबन 3 मीटर तक है। रूपकुंड झील को बर्फीले पहाड़ के बीचों बीच बना हुआ है। टूरिस्ट भी यहाँ खींचे चले आते हैं। आश्चर्यजनक बात यह है कि खूबसूरत जगह पर इतनी सारी मानव कंकाल कैसे आई। roopkund lake mystery कहा जाता है रूपकुंड skeleton lake में जो भी मानव कंकाल मौजूद है उसकी खोज 9वीं शताब्दी से की जा रही है। 1942 में नंदा देवी जेमरोजर एच के माधवल ने इस कंकाल के बारे में जानने के लिए इस झील की फिर से खोज की थी। नेशनल जियोग्राफी की टीम ने भी इस कंकाल के बारे में जानने की कोशिश की थी, इसीलिए उन्होंने रिसर्च की अपनी एक टीम भेजी थी। रिसर्च करते समय उन्हें इस रूपकुंड झील में 30 और कंकाल मिले और उन पर स्टडी किया गया। स्टडी के दौरान उन्हें पता चला कि जो कंकाल मिले उसमें कुछ कंकाल के साथ अभी भी मांस जुड़ा हुआ है। साल में एक बार गर्मी के मौसम में यहाँ पर बर्फ़ पिघलने में एक महीना लगता है। बर्फ़ पिघलने के बाद इस झील के पानी में यहाँ कंकाल पूरी तरह से साफ दिखाई देता है। वैज्ञानिकों को इस कंकालों के साथ और भी बहुत सारी चीज़ें मिली थी, जैसे कि लकड़ी की चीज़, लोहे के भाले, चमड़ी के चप्पल, यहाँ तक गहने भी मिले थे। इस जगह पर 300 से भी ज़्यादा कंकाल पाए गए। इस झील के बारे में अलग-अलग बातें बताई जाती है। स्केलेटन ऑफ जापानीज सोल्जर्स। शुरुआत में माना जाता है कि ये अवशेष जापानी सैनिक के हैं, क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान भारत पे आक्रमण करने के लिए जापान सैनिक हिमालय के बाकी इलाकों में से गुजर रहे थे। मौसम खराब होने की वजह से उन सभी की मौत हो गई थी। उस वक्त ब्रिटिश सरकार भारत पर शासन कर रही थी। सच्चाई का पता लगाने के लिए ब्रिटिश सरकार ने जांच पड़ताल के लिए वहां पे एक टीम भेजी थी। रिसर्च के बाद ये सामने आया था कि ये कंकाल जापानी सैनिक के नहीं थे, क्योंकि ये कंकाल सैकड़ों साल पुराने थे। लेकिन यहाँ रहने वाले लोग कुछ अलग ही कहानी बताते हैं। नंदा देवी का प्रकोप। हिमालय में नंदा देवी का मंदिर है जो कि हिंदुओं का श्रद्धा स्थान माना जाता है। रूपकुंड में हर 12 साल में एक बार रात जाट नाम का उत्सव मनाया जाता है। उसी दौरान नंदा देवी की पूजा की जाती है। उस वक्त बड़े दूर से लोग यहाँ आते हैं। यहाँ रहने वाले लोग के अनुसार एक बार कन्नौज के राजा जसधवल अपनी गर्भवती पत्नी के साथ तीर्थ यात्रा पर निकले थे। वो हिमालय में नंदी देवी के मंदिर में दर्शन के लिए जा रहे थे। राजा के साथ उनके नर्तकी और सैनिक भी तीर्थ यात्रा पर निकले थे। बड़े धूमधाम से वो सब लोग तीर्थ यात्रा के लिए निकले थे। लोगों के मना करने के बाद भी उन्होंने तीर्थ यात्रा के सभी नियम तोड़ दिए थे। वहाँ के लोगों की मान्यता है कि ऐसे करने से नंदा देवी माता का प्रकोप हो जाएगा, लेकिन राजा ने उनकी कोई बात नहीं सुनी और हिमालय में बर्फीला तूफान आया और राजा के साथ सारे लोग की मौत हो गई थी। लेकिन ये कहानी सच है या झूठ, इसका दावा कोई नहीं कर सकता। आखिर कंकाल झील का रहस्य पता चला। वैज्ञानिक के रिसर्च के बाद ये पता चला कि रूपकुंड झील में तकरीबन 200 कंकाल मिले। ये कंकाल भारतीय आदिवासियों के हैं और ये 9वीं शताब्दी के हो सकते हैं।
इन आदिवासी की मौत बर्फीले तूफान की वजह से हुई थी। इन कंकाल पर और भी रिसर्च हुई थी। इन कंकालों पर हेनरी एटेल द्वारा जांच की गई। सन 2018 में मालूम हुआ कि इन कंकालों के भी दो अलग अलग प्रकार के ग्रुप थे। एक ग्रुप में जो कंकाल मिले थे वो एक ही परिवार के सदस्य के हैं और दूसरे ग्रुप में जो कंकाल मिले थे वो थोड़े अलग थे, यानी कि वो लोग कद में छोटे थे। वैज्ञानिकों का कहना है कि इन लोगों की मौत किसी लड़ाई से या फिर हत्या से नहीं हुई थी, बल्कि हेलस्टॉर्म होने की वजह से हुई थी, क्योंकि इनके कंकाल की जब जांच की गई तो पता चला सिर का पीछे का भाग पूरा फटा हुआ था। इसके बाद इस कंकाल की कभी रिसर्च नहीं हुई और इस कंकाल की वजह से roopkund lake एक टूरिस्ट स्पॉट बन चुका है और बड़ी दूर दूर से लोग यहाँ पे आते हैं और ट्रेकर्स के लिए खास करके बहुत अच्छी जगह बन चुकी है अब। आप लोग को हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताना and make sure if you are new here then don't forget to subscribe our channel.